Dinitrogen and dihydrogen react with each other to produce ammonia according to the following reaction, following chemical equation. So dinitrogen और डाईहाइड्रोजन इतने अमाउंट्स में रिएक्ट करते हैं टू फॉर्म अमोनिया। इस रिएक्शन को आप देखिए और उसमें से कैलकुलेट कीजिए मास ऑफ अमोनिया कितना प्रोड्यूस होता है अगर इतना gram of dinitrogen reacts with thousand gram of dihydrogen. Second question हमें फाइंड आउट करना है कि any of the two reactants क्या अनरिएक्टेड रह जाता है, मतलब कि क्या नाइट्रोजन या फिर हाइड्रोजन में से कुछ भी अनरिएक्टेड रह जाता है, और अगर हाँ तो कौन सा और कितने मास अनरिएक्टेड रह जाते हैं। तो चलिए हम कैलकुलेट करते हैं। तो इसमें भी आपका जो है लिमिटिंग रिएजेंट का कॉन्सेप्ट फॉलो होगा, ठीक है। तो सबसे पहला हम स्टोइशियोमेट्री देखते हैं। यहाँ पे क्या है, वन मोल नाइट्रोजन है, वन मोल, यहाँ पे थ्री मोल्स ऑफ नाइट्रोजन है और यहाँ पे टू मोल्स ऑफ अमोनिया है, ठीक है। तो वन मोल ऑफ नाइट्रोजन का मास होता है ट्वेंटी एट ग्राम, यहाँ पे हाइड्रोजन का थ्री मोल्स का सिक्स ग्राम और टू मोल्स ऑफ अमोनिया का थर्टी फोर ग्राम मास है। तो ये जो एन मैंने निकाला है वो है number of moles. Number of moles का फॉर्मूला होता है given mass by molar mass. तो गिवन मास क्वेश्चन में हमारा है टू थाउजेंड ग्राम ऑफ नाइट्रोजन और मोलर मास ट्वेंटी एट ग्राम हमने निकाला। सिमिलरली थाउजेंड ग्राम हाइड्रोजन हमारा दिया गया है क्वेश्चन में और सिक्स ग्राम्स होता है आपका, आ, थ्री मोल्स ऑफ हाइड्रोजन का मोलर मास, लेकिन मैंने यहाँ पे टू लिया है क्योंकि वन मोल ऑफ हाइड्रोजन का जो मोलर मास होता है वो होता है टू, तो इसीलिए मोलर, आ, नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए given mass by molar mass formula apply करके हमें मिलता है नाइट्रोजन और हाइड्रोजन का मोलर, आ, नंबर ऑफ मोल्स सेवेंटी वन पॉइंट फोर और सेवन फाइव हंड्रेड मोल्स रेस्पेक्टिवली। तो अब देखिए one mole of nitrogen react with three moles of hydrogen, ये मैंने यहाँ से निकाला। तो seventy one point four mole of nitrogen कितने मोल्स ऑफ हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करेगा, तो seventy one point four three से इंटू कर देने से हमें मिलता है कि हाइड्रोजन का अमाउंट होता है two one four point two moles, जो seventy one point four mole of nitrogen के साथ रिएक्ट कर पाएगा। लेकिन हमने यहाँ पे क्या निकाला कि हमारे पास हाइड्रोजन जो है वो फाइव हंड्रेड मोल्स है, मतलब एक्स्ट्रा अमाउंट है। तो 71.4 मोल्स तो सिर्फ इतना मोल्स हाइड्रोजन के साथ ही रिएक्ट कर पाएगा। इसका मतलब जो बाकी का जो हाइड्रोजन है वो अनरिएक्टेड रह जाएगा। तो इसीलिए हमारे यहाँ पे जो लिमिटिंग रिएजेंट है जो पूरा रिएक्ट कर पा रहा है वो है नाइट्रोजन, तो इसलिए नाइट्रोजन लिमिटिंग रिएजेंट है। ठीक है, सो हमको पहला क्वेश्चन में हमें कैलकुलेट करना था मास ऑफ अमोनिया प्रोड्यूस्ड, तो हम लिमिटिंग रिएजेंट यूज़ कर सकते हैं यहाँ पे, लेकिन हम हाइड्रोजन यूज़ नहीं कर सकते हैं निकालने के लिए अमोनिया का अमाउंट। क्यों नहीं यूज़ करते, क्यों नहीं यूज़ कर सकते? क्योंकि आपको पता है कि हाइड्रोजन पूरा रिएक्ट नहीं कर रहा है, तो अगर पूरा रिएक्ट नहीं कर रहा है तो हम हाइड्रोजन का वैल्यू कैसे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, राइट। लेकिन नाइट्रोजन पूरा रिएक्ट कर रहा है, तो इसीलिए हम नाइट्रोजन के मोल से अमोनिया का मोल्स निकालेंगे। तो 1 mole of nitrogen can form 2 moles of ammonia, ये हमने लिया है इस स्टोइशियोमेट्री से। यहाँ पे देखिए 1 mole nitrogen 2 mole of ammonia form कर रहा है। ठीक है, तो उसी से मैंने निकाला कि 1 mole of nitrogen can form 2 moles of ammonia. So 71.4 mole of nitrogen can form 2 into इतना, इसको कैलकुलेट करके इतना मोल्स ऑफ अमोनिया फॉर्म होगा। सेकेंड क्वेश्चन में हमें पूछा गया था कि क्या कोई भी रिएक्टेंट अनरिएक्टेड रह जाता है, तो yes, one of the reactant will remain unreacted. ये हमने पता किया यहाँ से। यहाँ पे देखिए कि हमारा 2.4 मोल्स ऑफ हाइड्रोजन रिएक्ट कर रहा है, तो मतलब कि 500 मोल्स से जो बाकी पार्ट थे वो अनरिएक्टेड रह जाएंगे, इसलिए इसका आंसर होगा येस। और थर्ड क्वेश्चन में which one and by how much, तो मतलब कौन सा रिएक्टेंट अनरिएक्टेड रह जाएगा और कितने अमाउंट्स उसके अनरिएक्टेड रह जाएंगे। तो हाइड्रोजन अनरिएक्टेड रह जाएगा बाय एन अमाउंट ऑफ 500 हमारे पास हाइड्रोजन का मोल्स था और उसमें से 214.2 रिएक्ट कर रहा था, तो उसको मैंने माइनस कर दिया, तो उससे हमें मोल्स में निकल गया कितना हाइड्रोजन अनरिएक्टेड रह जाएगा। लेकिन हमें मास पूछा गया था अनरिएक्टेड रिएक्टेंट का, तो इसीलिए हमने इसको हाइड्रोजन के मोलर मास से इंटू करके उसका मास निकाल लिया। ठीक है, अब हम दूसरा क्वेश्चन देखेंगे। चलिए दूसरे स्लाइड की ओर बढ़ते हैं।